सो गाइस क्या हाल चाल है? ये हमारी नई बाइक है जो कि मेरी धन्नो है। तो यहाँ पर बहुत लोगों को अभी एक चीज़ नहीं पता है, इस वीडियो में बताऊंगा कि जो बाइक में जो मीटर काउंसिल है, जो डिस्प्ले है हमारा डिजिटल डिस्प्ले है, तो इस पर देख सकते हैं यहाँ पर जो मीटर है इस पर जो टाइम वगैरह हर चीज़ है, मैं डिटेल में बताऊंगा इसका टाइम और जो सारी डिटेल हैं इसके बारे में बताऊंगा, मीटर के बारे में। तो यहाँ पर मैं भी ये भी बताऊंगा इसका टाइम कैसे चेंज किया जाता है, क्या है मतलब करेक्ट टाइम कैसे किया जाता है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर हमारी जो वीडियो ब्लॉग है, अगर पूरी देखते हैं वीडियो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। तो यहाँ पर मैं ब्लॉग के माध्यम से बनाऊंगा, मेरा एक ऑलरेडी टेक चैनल है तो उसमें मैं कुछ डिटेल्स वगैरह बताता रहता हूँ, बट इसमें ब्लॉग में बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं ये हमारा टाइम है, तो अभी हो रहा तीन चौदह, तीन बज के चौदह मिनट। तो इसको मैं सेट करके दिखाऊंगा, मतलब इसको कैसे सेट किया जाता है सही टाइम। बहुत लोगों को गलत रहता है, सेट करना नहीं आता, तो इसमें बताऊंगा। तो पहले तो यहाँ पर डिस्प्ले में देख सकते हैं कि कुछ फीचर्स है, तो मैं फ़ीचर्स के बारे में बताऊंगा। यहाँ पर बहुत सारे फीचर्स हैं। तो यहाँ पर ये जो हमारा दिख रहा है एबीएस, तो एबीएस जो है हमारा, ये एबीएस ऑन है, ठीक है। उसके बाद बैटरी जो, सॉरी इंजन है, इंजन अभी सही है, चल रहा है इंजन, कुछ दिक्कत नहीं हो रहा है, दिक्कत होता है रेड साइन आता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर भी देख सकते हैं, यहाँ पर हमारा जो पूरा आ, मोटर का कंसोल है, यहाँ पर ये दिख रहा है कि आपके इसमें मतलब कोई ख़राबी नहीं, मतलब स्टैंड अभी लगा है तो ऐसे दिख रहा है। अगर मैं स्टैंड हटा दूंगा तो ये सही हो जाएगा। इससे कभी-कभी सर्विसिंग या कुछ भी तेल नहीं होता पेट्रोल, तब ऐसा दिखता है कि बाइक में कोई ऐसी दिक्कत है, तभी ऐसा एरर हो रहा था, ठीक है। तो साइड स्टैंड लगाया हूँ तो इसलिए ऐसा है। और ये तीनों मीटर है, एक दो और तीन, तो इसके बारे में डिटेल बताऊँगा कि ये तीनों मीटर क्या है, इस इससे क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं जो पहला वाला है ये आरपीएम है। आरपीएम मतलब जो हम स्पीड बढ़ाते हैं, ठीक है। तो कितने आरपीएम तक जाता है, ये आ जाता है नौ हज़ार आरपीएम, मतलब यहाँ पर लॉक हो गया है, दस बारह के बीच में लॉक हो गया है, तो यहाँ नहीं जाएगा, केवल नौ हज़ार तक ही रहेगा आरपीएम, ठीक है। तो पहली सर्विसिंग अभी हमारी नहीं हुई, मैं इसलिए ज़्यादा तेज़ नहीं चलाता हूँ। और यहाँ पर ये लॉक है, और ये जो दूसरा ये हमारा देख सकते हैं यहाँ पर दूसरा, ये यहाँ पर ये जो हमारा दिख रहा है तो ये लॉक हो गया, पहले से मैं दिखा देता हूँ। तो ये हमारा तो दूसरा है, ये है पेट्रोल का, अभी पेट्रोल हमारा दो पॉइंट है, ठीक है, दो पॉइंट है। उसके बाद इसके बगल में आप देख सकते हैं इसमें इंजन वाला है, ये जो इसके बगल जो आप दिख रहा है चार पॉइंट है, मतलब चार खूंटी बोल सकते हैं। तो ये इंजन का है, इंजन कितना हीट है, कितना चला है, कितना गर्म है, ठीक है। तो ये ऐसा शो करता है। उसके बाद यहाँ पर देखते हैं और कुछ मैं बताऊंगा इसमें डिटेल में, पहले तो आप इसको समझ सकते हैं। इंजन पेट्रोल हो गया, ठीक है। और यहाँ पर साइड स्टैंड लगा है। फिर मैं यहाँ पर गियर हटा देता हूँ क्योंकि अभी सारा जो इन्फॉर्मेशन है, जो मतलब इन्फो है, इसमें ऑन नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर एरो मतलब सेट और यहाँ पर एस दो ए देख सकते हैं, यहाँ पर बटन दिया है, तो हम इस पर दबाते हैं एरो वाले साइन पे, पहले क्लिक कर लेते हैं। आपको यहाँ पर आ, अभी हमारा स्टैंड लगा हुआ है तो मैं स्टैंड को हटा देता हूँ। अभी ऑप्शन आ गया, सारा ऑन हो गया है, मतलब अब सब दिख रहा है, इसमें सारा डिटेल दिखने लगा कि कितनी चली है कितनी नहीं चली है। जो फर्स्ट ट्रिप है तीन हज़ार मतलब सॉरी तीन सौ चौरासी किलोमीटर चल चुकी है।
उसके बाद यहाँ पर टोटल आप देख सकते हैं तीन सौ पचासी, मतलब तीन सौ पचासी किलोमीटर टोटल चली है, ठीक है। तो यहाँ पर पहले डिटेल नहीं शो होता था, मैंने अभी स्टैंड हटाया, स्टैंड हटाने के बाद सारी डिटेल आ जाती है। तो एरो जब और हटाएंगे यहाँ पर एरो, अभी मैं आपको इसके बारे में नहीं बताया था, ये है हमारा जो आरपीएम वाला बताया था। जब हाई आरपीएम पे चलते हैं तो ये लाइट ब्लिंक करने लगती है ऑटोमेटिक। उसके बाद सेट और इसका है तो एरो में क्लिक करता हूँ। एरो क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखते हैं अभी ट्रिप का टाइम है। तो ट्रिप मतलब ये होता है कहीं पर जाना हो तो कितना तेल कितना फ्यूल यूज़ होगा क्या है सब इसमें आप सेट कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। इसके बाद एवरेज स्पीड आ गया। इसका पहले गियर में मतलब जो पहला गियर है उसमें तीस किलोमीटर चल सकता है एवरेज स्पीड, जो एक गियर में तीस किलोमीटर चलेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एवरेज फ्यूल, इसका एवरेज फ्यूल मतलब जो कि इसको बोलते हैं माइलेज, ये गाड़ी माइलेज चालीस चवालीस मतलब चालीस पैंतालीस की माइलेज दे देती है। अगर आप सही ढंग से इसको चलाते हैं, चार मतलब पचास साठ सत्तर अस्सी के बीच में रहते हैं तब ऐसा माइलेज देता है। अगर अदरवाइज़ अगर आप ज़्यादा स्पीड में चलते हैं एक सौ बीस, एक सौ दस, एक सौ मतलब सौ के पार रहते हैं तो यही करीबन पैंतीस तक होगी, अड़तीस पैंतीस तक, क्योंकि उसमें ज़्यादा फ्यूल खर्च होता है। उसके बाद यहाँ पर फ्यूल रेंज है, मतलब हमारी अभी इतना पेट्रोल है दो पॉइंट, तो इसमें हमारा नब्बे किलोमीटर चलेगा गाड़ी, मतलब इतने फ्यूल में हमारी गाड़ी नब्बे किलोमीटर चलेगी, ठीक है। तो इसको आप समझ सकते हैं, ये अच्छा काफ़ी अच्छा फीचर्स है इसमें। उसके बाद यहाँ पर देखते हैं फिर आपको आ, करना होगा, फिर वही ऑप्शन आएगा। तो इसको टाइम चेंज करने के लिए आपको क्या करना होगा, डायरेक्ट ऐसे ये एरो वाला प्रेस करना रहेगा, आपको ऐसे होल्ड करके प्रेस करना होगा और ये टाइम आ जाएगा अगर आपको टाइम सेट करना हो तो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखते हैं टाइम आ गया। अब आपको जो घंटा मिनट जो भी है आपको सेट करना होगा, तो यहाँ पर सेट वाले पे दबाना होगा, तो ये सेट our जो आपका है इस पर ब्लिंक कर देगा कि आपको ये सेट करना है तो कैसे सेट करें। उसके बाद वही आप जब फिर से सेट करेंगे तो यहाँ पर एरो आ जाएगा उस पर मिनट्स पे कि आप मिनट पे कितना टाइम सेट करना चाहते हैं, कितने मिनट सेट करना चाहते हैं, इसमें सारा ऑप्शन दे देगा, ठीक है। तो आप फिलहाल समझ गए होंगे, तो यहीं से फिर आप सेट कर सकते हैं, यहीं पर आप टैप करके हटा भी सकते हैं। सो दोस्तों अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, और फिर मिलते हैं दोस्तों एक अच्छी नई वीडियो में। तब के लिए दोस्तों बाय बाय, और ऐसा प्यार बनाए रखना। सो दोस्तों बाय बाय, टाटा।